नमस्कार दोस्तों मैं गौरव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ चेक्निकल कुरूजी में और आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप बड़ी ही आसानी से अपने मुबाइल फोन में स्टोर्ड किसी भी वीडियो या म्यूजिक फाइल को अपन मैं आपके लिए दो दिन पहले एक वीडियो बनाया था इसमें आपको बताया था कि कैसे आप अपने फोन में स्टोर्ड किसी भी वीडियो या किसी भी वीडियो फाइल को अपने मुबाइल फोन में वायरलेसली प्ले कर सकते हैं उस वीडियो को आप सभी पसंद किया और के बाद से काफी users की काफी viewers की demand थी कि मैं एक तरीका ऐसा बताऊं जिसके बाद में आप अपने phone में store'd किसी भी video या किसी भी music file को अपने computer में play कर पाएं तो आज की इस video में आपको ऐसा ही कुछ बताने वाला हूँ यह जो है यह काम करेगा अगर आपका phone और आपका computer एक same wifi network में है और जैसा कि मैं आपको बताता आया हूँ इससे पहले भी कि इसमें आपका data खर्च नहीं होता है यह सिर्फ और सिर्फ एक internal wifi के थुरू काम करता है चाहे मेरी पुरानी वीडियो थी चाहे मेरी यह वाली वीडियो है इसमें आपका data कहीं पे भी use में नहीं आता है बस आपको एक wifi चाहिए आपको internet नहीं चाहिए तो सबसे पहले आपको आपके phone में जाना है play store में और एक application जिसका नाम है bubble upnp for dln आपको इसको install कर लेना है इसका link मैं आपको दे रहा हूँ वीडियो के description में और उसके अलावा आप चाहें यह तो play store पे सर्च कर सकते हैं सबसे पहले जाना है windows media player में तो यहाँ पे है मेरा windows media player जब आप इसको खोलते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके का layout दिखेगा हो सकता है कि आपका layout थोड़ा सा अलग हो यहाँ पे एक option है आपको दिखेंगे उपर top left में stream का आप stream पे click किजिए आप click किजिए more streaming options पे उसके बाद में यहाँ पे देखेंगे आपको दिखाएगा show devices on local network तो है यहाँ पे आपको local network की यतनी में devices आपको सब पे दिखा रहा है और यहाँ पे बस allow all पे tick किया हुआ है इसका मतलब कोई दिक्कत वाली बात नहीं है एकदम सब कुछ ठीक है आप इसको click कर दीजिए नीचे से okay उसके बाद में यहाँ पे stream पे click करने के बाद में allow remote control of media player यह जो option है allow remote control of my player आप इसको enable करना है इस पे आप click किजिए और यहाँ पे आप allow remote control on this network पे click कर दीजिए और आने वाला हूं लेकिर अभी के लिए बस आपको इतनी settings करनी है और आपको आपका media player खुला रखना है अगर आप इसको close कर देंगे तो यह technique काम नहीं करेगी चलिए यह settings तो थी बस computer में हो चुकी है आप दिखते हैं कि phone में bubble upnp से आप क्या कुछ कर सकते हैं तो दो दोस्त setup जैसी होता है मैं आपको बताता हूं अगर यह कैसे काम करता है चलिए setup हो चुका है tutorial आपको बताता है कुछ कुछ आप देख सकते हैं कैसे कैसे लेकिन आपको इसकी जुरुत नहीं पढ़ने वाली है और आप सीधा done पे क्लिक किजिए अब देखिए done पे जैसी आप क्लिक करता हूं और मैं आपर select करता हूं मेरा टीवी और जैसे आप देखिए टीवी जो है वो भी आ चुका है एक दूसरा टीवी है वो भी आ चुका है उसके अलावा admin जो है यह जो दिखरा आपको windows media player यह है जो मेरे को select करना है computer play करने के लिए तो मैं इसको choose कर लेता हूं तो renderer जो हो गया है वो हो गया है windows media player जो library है वो मेरे को रखना है local media server क्योंकि मैं अपने phone से ही data अपने computer में play करना चाहता हूं बस आपका कम बन गया उसके बाद में आप जाईए यहाँ पर देखिए आपकी library को option आ गया आप लैबरी पर क्लिक किजिए जैसे आप लैबरी प्लिक beat और मैं इसको अपने phone से now playing पर जाऊंगा मैं यह से pause कर सकता हूं तेकिए मैंने pause किया मैंने play किया मैंने forward किया तो यह जो play है यह computer में play हो रहा है दिसकते नीचे की तरफ तो यह computer में play हो रहा था मैं आपको एक video play कर दिखाता हूं जिससे आपको एक अच्छे सा idea मिलेगा तो चलिए मैं वापीस जाता हूं library में और मैं back जाता हूं back जाता हूं back जाता हूं यह आ गया है videos वीडियो में एक sample मैंने movie copy करी है चलिए मैं इस पर click करता हूं और यह HD video है और यह बड़े ही आराम से आपको देखिए आपके computer में wirelessly play हो रही है मैं यहांसे इसको pause करता हू यह देखिए pause हो गया है यह play हो रहा है चलिए यह play यह बड़े ही आराम से आप अपने phone से यह देखिए इसको pause किया इसको play किया और यह HD video बड़े ही आराम से आप stream कर पाने है देखिए मैं इसको forward कर देता हूं चलिए यह इसको rewind किया वापिस forward किया वापिस rewind किया stop किया त उसको आप अपने फोन से वायरलेसली अपने फ्रेंड्स के साथ में अपने घर में सभी के साथ में अपने कंप्यूटर के थ्रूँ वायरलेसली प्ले करके उसमें आप सबको दिखा सकते हैं अगर आपने अभी तक टेक्निकल गुरुजी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ साथ टेक्निकल गुरुजी को सब्सक्राइब भी कर लिजिए क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना इसी तरह की अच्छी-अच्छी अलग-अलग टेक्निक वीडियो लेके आता रहता हूँ अभी के लिए इतना ही जैहिंद वंदे मात्रम